भाइयों, आज मैं आया हूँ जिला अमरोहा के ग्राम मीरपुर में और जिन किसान भाई के पास आया हूँ, ये बहुत ही बढ़िया तरीके से गन्ने की खेती करते हैं और कई गन्ना किस्में ऐसी हैं इनके पास जो आपको वीडियो में भी दिख रहा होगा। लंबाई भी काफ़ी है और गन्ने की भाइयों मोटाई भी काफ़ी है और बिल्कुल सिंपल विधि से है। ये नहीं है कि ट्रंच विधि से गन्ना करके और उसमें इतनी ज़्यादा लागत लगा दी कि गन्ना बहुत ही लंबा हो गया, लेकिन सिंपल विधि से किसान भाई ये कहते हैं कि सिंपल विधि से गन्ना बोना चाहिए, कुछ कहते हैं कि ट्रंच विधि से, तो भाइयों इन्होंने सिंपल विधि से करके दिखाया गन्ना और नई गन्ना किस्में। तो इनसे सारी जानकारी लेंगे कि सिंपल विधि से इतना बढ़िया गन्ना कैसा कर लिया और दूसरा कौन सी वैरायटी है। हाँ भाई, अपना परिचय।
सभी किसान भाइयों को मेरा राम राम, नमस्कार।
जी।
मेरा नाम रोहित कुमार, गांव हमारा मीरपुर, जिला अमरोहा, तहसील धनौरा, गजरोला के अंतर्गत ये गांव आता है हमारा।
जी। तहसील कौन सी है? तहसील धनु। अच्छा, आप ये बताइए, आपने इस गन्ना सिंपल विधि से लगा रखा सब?
जी। अट्ठाईस इंची पे है सारा गन्ना, यंत्र यंत्र ही सारे अट्ठाईस इंची के हैं ना।
अच्छा, कभी लगाया नहीं ट्रंच?
ट्रंच बुआ था कई साल पहले, वो यंत्र नहीं है, किराया भाड़ा इतना देना पड़ता, क्या फ़ायदा।
अच्छा, तो जैसे आपने सिंपल विधि से इतना बढ़िया गन्ना कर रखा है, थोड़ी सी इसका हाइट दिखाओ यहाँ से खड़े होके, हाथ ऊपर कर लो।
देखिए हाइट में तो कोई कमी नहीं है, अच्छी खासी लंबाई का है, दस ग्यारह फुट से ज़्यादा गन्ना तैयार है।
हाँ भाई ये देख लो, हाँ गन्ना लग गन्ना लगभग दस ग्यारह फीट से भी ज़्यादा ही है।
हाँ दस से कम तो है ही नहीं, इससे ऊपर ही ऊपर है।
तो आपने जैसे ये सिंपल विधि से इतना बढ़िया गन्ना कर लिया, तो ये गन्ना किस्म कौन सी है ये बताइए पहले।
ये है वी सी ए पाँच सौ सत्रह,
वी सी ए पाँच सौ सत्रह का इतना ज़्यादा रोला मच रहा है, मतलब शोर, कि वैरायटी बहुत अच्छी है।
वैरायटी बहुत अच्छी है।
जिन भी किसान भाइयों के पास मैं जा रहा हूँ यही कह रहे हैं कि सब बहुत बढ़िया है। तो आपने क्या क्या कब की बुआई है ये बताइए पहले।
इसकी तीन अप्रैल की बुआई है।
देखो पहली बात तो मैं बताऊं, बिल्कुल सही बात बताना किसान भाइयों को, क्योंकि नई गन्ना किस्म है, इसकी सही जानकारी किसान भाइयों को पता चलनी चाहिए, लागत की भी है नहीं।
नहीं नहीं सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है बिल्कुल।
तो आपने कब बुआई की थी?
तीन अप्रैल में इसकी बुआई हुई थी दो हज़ार तेईस।
अच्छा जी, उसके बाद कब?
उसके बाद तेईस चल आया चौबीस, मेरा ध्यान नहीं रहा, दो हज़ार चौबीस।
हाँ हाँ हाँ, चौबीस चौबीस हाँ।
उसके बाद हमने दो बार इसमें यूरिया दिया है, ज़्यादा दिया नहीं, आठ नौ किलो बीघे का यूरिया दिया होगा।
अच्छा। अच्छा, बुआई पे क्या लगाया था आपने?
बुआई में फंगिसाइड, एक कीटनाशक पिप्रोनिल पाँच परसेंट वाला लिक्विड वाला।
ना अच्छा अच्छा, मतलब नॉर्मल आपने लागत दी है।
और हाँ बिल्कुल वही जो जो सिंपल देते हैं वही वाला लागत, बारह तेरह किलो।
एन पी के क्या इतने किलो बीघे का लगाते हो?
हमारे यहाँ किसान पंद्रह तक भी लगा देते हैं, पर हमारा बारह तेरह किलो ही बैठेगा लगभग।
वाह अच्छा अच्छा, ज़मीन कैसी है आपकी?
ज़मीन दो मर ज़मीन है, ज़्यादा इतनी अच्छी भी नहीं है और हारती भी ना है, मीडियम, हाँ मीडियम ज़मीन
अच्छा, मी, मीडियम मीडियम ज़मीन है। लेकिन जैसा आपका गन्ना हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि आपने बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा डोज दिया है।
जी।
हो सकता है आपने जैसे नया बीज है इस वजह से लगा दिया हो।
एक्स्ट्रा डोज तो इसमें कोई है ही नहीं, सिंपल है वही।
अच्छा अच्छा, हाँ जी जी
इसकी देख रेख, केयर टेकर, इसका प्रबंधन, इन चीज़ों की बहुत गौर रखी। पानी वानी बेइंतहा नहीं चलाया, अपने हिसाब से पानी दिया, बंधाई का बहुत ध्यान रखा, और इसकी दो तीन बार बंधाई हो गई।
हाँ हाँ बंधाई क्या बार करवा दी? अच्छा जैसा आपने
तीन बार बंधाई होगी, कहीं कहीं चार बार भी होगी।
पलेवा करके बुआई की थी इसकी?
ना पलेवा नहीं, हमने पानी दिया ऐसे सिंपल बिल्कुल, बिना जुताई करे।
हाँ हाँ हाँ
फिर इसका खाद डाला, अच्छे से तैयारी करी इसकी, उसके बाद हमने पानी दिया था।
हाँ हाँ। अच्छा
पहला वाला पानी इसलिए दिया था कि खेत अच्छी तरीके से गहरा जुत जाता है और नालियाँ अच्छी बनती हैं और नालियों में मिट्टी ढहती नहीं।
अच्छा तो तुमने तो तुमने सूखे में बुआई करी थी इसकी?
हाँ हाँ पानी दिया था बुआई के बाद ऊपर से।
तो चलो तो बात मैंने मान ली तो सिंगल बर्ड भी बोया था या डबल बर्ड?
ना ऐसे ही बोया था जी, पच्छे वाला ही।
थोड़ा सा भीतर को चलो।
दो दो आँखें, तीन तीन आँखें, वही जो पच्ची वाला हमारा वो है, पुराना तरीका, उसी में हमने इसकी बुआई करी थी।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। तो जैसे आपका ये गन्ना हो रहा है तो किसान भाई ये कहते हैं कमेंट करके कि इन्होंने एक्स्ट्रा लागत दी है तो आपने यूरिया कितनी बार लगाया था?
जी। दो बार यूरिया दिया, बेइंतहा यूरिया से कोई लाभ नहीं है, सारा ज़मीन में पड़ा रहता है ऐसे ही।
अच्छा तो क्या किलो बीघे का?
आठ किलो या नौ किलो मान लो बस।
आठ या नौ किलो बीघे का।
हाँ चार बीघे का खेत है, एक कट्टा डालते हैं हम।
अच्छा एक बैग यूरिया।
हाँ हाँ तो उसमें से दो चार किलो एक झोली जैसे बच जा किसान, पड़ोस में थोड़ा सा हमारा चारा भी है, उसमें भी छिड़क दे तनवार
अच्छा दूसरी बात हाँ हाँ। तो जैसे बाद को स्प्रे वगैरह कुछ दिया है?
स्प्रे एक करा था, ज़रूरत तो ना पड़ी थी स्प्रे की, पर ऐसा है हम डरे हुए थे, अड़तीस वो रखा, अड़तीस ने हमें दुखी कर, सभी को कर दिया, तो हम थे डरे हुए, तो हमने ज़ीरो बावन चौंतीस और एक ली थी हमने उसका ये सागरिका लिक्विड वाली, उसका स्प्रे करना था, तो उसमें हमने कीटनाशक भी डाल लिया था, कभी कोई दिक्कत आ जाए, आई नहीं।
हाँ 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 जी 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 जी। अच्छा। हाँ हाँ सही बात है।
एक खेत और है, आप देखना चाहो उसमें स्प्रे ना करा, यही करना, यही वाली, यही वैरायटी है।
हाँ हाँ। अच्छा यही गन्ना बिल्कुल उसमें? अरे इत, इतना ही बढ़िया वो भी।
हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, उसकी लागत भी सेम ही है, उसमें स्प्रे नहीं करा, केवल ये देखने की वजह से कि बिना स्प्रे के भी हो जाएगा या नहीं होगा।
तो उसकी लागत क्या है? अच्छा चलो ये बात तो मैंने मान ली आपकी।
हाँ हाँ
जैसे आप वी सी एफ़ पाँच सत्तर बता रहे हैं थोड़ी सी इसकी पहचान करवा दीजिएगा। यहाँ पर आकर थोड़ी सी और मोटाई गन्ने की कैसी है।
इस मोटाई ठीक ठाक है, मोटाई में कोई परेशानी नहीं है, बिल्कुल अच्छी।
अच्छा गन्ने की पोरी बहुत लंबी है। थोड़ा सा बिलान से नापना इसे।
हाँ लंबी है, इस इसका करेक्टर है ये, लंबी और मोटी पोरी।
हाँ लंबी पोरी है। अच्छा जैसे गन्ने की हाइट है इस मुकाबले का जैसे ज़ीरो दो सौ अड़तीस आपने लगाया होगा इतनी लंबाई आपके गन्ने ने ली है ज़ीरो दो सौ अड़तीस ना ये कभी नहीं?
जी जी। अड़तीस की लंबाई ना होती साहब इतनी कभी भी।
जैसे पीक टाइम था अड़तीस का।
खूब भरे समय में भी हम भी अच्छी खासी खेती करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं लगन के साथ, पर इतनी परफॉर्मेंस जितनी इसने दी है इतनी अड़तीस ने कभी दी नहीं।
हाँ जी हाँ हाँ हाँ
और अड़तीस की लागत तो यहाँ सभी को पता, इस समय तो बहुत बढ़ गई, हालांकि अपने समय का राजा था अड़तीस, पर समय के देखते हुए हर चीज़ का एक अंत होता।
हाँ ये तो है क्या हाँ हाँ। अच्छा जैसे आप लाए कहाँ से लाए थे इसे?
महाराष्ट्र से लाए थे एक हमारे भाई हैं हमारे मिलने वाले, वो लेकर आए थे वहीं से।
हाँ।
बीज ओरिजिनल है बिल्कुल, बिल्कुल हमारी जिम्मेदारी रहेगी, सब बेचना है तो ओरिजिनल बीज है, ओरिजिनल की जिम्मेदारी हमारी रहेगी, पूरी जिम्मेदारी के साथ देंगे हम।
अच्छा जैसे ओरिजिनल की गारंटी है। हाँ हाँ। अच्छा एक चलो वो बात तो सही है ओरिजिनल है लेकिन जैसे आप लाए थे जब तो इसमें वज़न कैसा लगा था आपको?
जी। हम्म बहुत अच्छा वाला वजन था, बहुत इतना वजन था, इतना और वैरायटियों में हमें नजर नहीं आया।
अच्छा अच्छा हाँ।
हाँ मोटे गन्ने थे, अच्छे वजनदार गन्ने थे।
जैसे ये कहते हैं कि भी नॉर्मल लागत में और पैदावार अच्छी हो तो किसान भाइयों के हितैषी है गन्ना ये?
जी। हम्म हाँ बिल्कुल, मैं तो कह रहा हूँ ज़्यादा मत बो थोड़ा थोड़ा बो अपना टेस्ट करो उसके बाद अपना आगे को लगाओ।
हाँ। हाँ। हाँ थोड़ा थोड़ा बोना चाहिए।
थोड़ा बोलो एक कुंटल दो कुंटल बोलो उसके बाद अपना अच्छा लगे तो बो ज़्यादा पैसे किसी पर डालो मत ना।
हाँ। हाँ सही बात है।
बिल्कुल भी ज़्यादा मत लो दस कुंटल बीस कुंटल बिल्कुल मत लो।
हम्म।
जो जो अच्छी वैरायटी लगे मैं तो करूँ सभी के लिए उसे लो जो बेहतर लगे वो उसकी बुआई करो।
हाँ हाँ। अच्छा जैसे पोक का बोइंग बहुत आया, टॉप बोरर बहुत आया, आपको इस गन्ने में थोड़ा बहुत लगा ऐसा कि आया या नहीं?
तो बोरर और पोका बोइंग ये दो जो रोग है ना ये ये सबसे ज़्यादा घातक अड़तीस के लिए ही हैं।
हाँ। अच्छा।
इसमें बिल्कुल भी दोनों चीज़ों का कोई प्रकोप नज़र ही नहीं आया।
ना बिल्कुल भी आपका अंगो, अंगोला बिल्कुल बढ़िया।
अगर इसमें देखो पोका बोइंग भी अगर आता उसकी पहचान बात तक रहती है।
हाँ हाँ।
यहाँ यहाँ वो गन्ना पिचका हुआ होता बीच में दबा हुआ पत, पत्तियाँ छोटी रहती सुकड़ी हुई तो पोको बोइंग के निशान तो आखिर तक रहते हैं।
हाँ हाँ। और निशान भी रहता थोड़ा सा। जी जी। हाँ।
इस वैरायटी में बिल्कुल भी पोको बोइंग का झटका आया ही नहीं।
तो चलो जैसे आपने सिंपल विधि से बोया, कुछ किसान भाई ट्रंच विधि से ही बोते हैं, तो ये गन्ना कौन सी विधि से बढ़िया होगा?
जी जी। देखो ये तो खैर मैं ज़्यादा बड़ी बात नहीं कहने का ये तो पता करके ही पता चलेगा क्योंकि हमने अट्ठाईस में इसकी बुआई करी हमें अट्ठाईस के ही हमारे पास कृषि यंत्र हैं।
हाँ। हाँ। जी। हाँ हाँ।
अगर हम चौड़ाई पर बुआई करें तो हमें बोए के ही पता चलेगा जी।
हाँ।
हम बिना मतलब हम किसी को कह दें मैं
हाँ ये तो है। तो जैसे जमाव कैसा लगा आपको इसका?
जमाव बहुत अच्छा।
और
जमाव में आप देख लो कंटिन्यू सारा कल्लों की संख्या मीडियम है।
कल्ले कल्ले? अच्छा गन्ना मोटा भी काफ़ी है, है ना?
हाँ मोटाई में कोई कमी नहीं करने में लंबाई मोटाई दोनों है।
हाँ। कल्ले मीडियम है?
कल्ले मीडियम है चार से पाँच कल्ले हैं दस बारह कल्ले की गिनती में करवाने लगूँ कहीं एक मेरा छांट के उससे को देना।
हाँ हाँ। हाँ ये ये बात बिल्कुल आपने सही कही है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सामान्य है उसके लिए।
अच्छा कोराजन फटेरा वगैरह लगाते हो कुछ?
पहले अड़तीस में ही लगा हुआ साहब इसे लगा के तो भूल ही गए मानो इस साल ना लगाई।
अच्छा जैसे आप इसमें कोराजन लगा लेते तो गन्ना और बढ़िया हो जाता।
हम्म। अब मैं आप, आपसे बताऊँ लोगों के मन में भ्रम है दवाइयाँ लगाने से गन्ना तकड़ा हो जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
दवाइयाँ रोग को रोकने का काम करती हैं।
हाँ।
अगर आप अपनी लागत बढ़ाना चाह रहे हैं तो इसमें और चीज़ लगा दो।
हाँ। हाँ ये तो है खैर।
हाँ पोटास लगा दो।
जी अच्छा ग्रोथ प्रमोटर वगैरह लगाते हो कुछ?
ग्रोथ प्रमोटर इसमें वो ग्रोथ प्रमोटर के काम करेगा लिक्विड वाली सागरिका जो हमारी।
अच्छा।
तो वो प्रमोटर ही हो गया।
हाँ ये तो है खैर।
हाँ हाँ ज़ीरो बावन चौंतीस था।
चलो ये एक जानकारी और दो।
जी
आपने जैसे ये लगाया है, शुरू बार लगाया था तो थोड़ा सा आपको ऐसा लगा होगा मन में, यार होगा या नहीं होगा, है नहीं?
जी जी। हाँ थोड़ा हेजिटेशन था। दिक्कत थी इस बात की, पता नहीं कैसा होगा, कहीं मज़ाक ना बना, गाँव के धोरे का खेत है, कहीं लोग बाग।
हाँ कुछ वैरायटी कुछ वैरायटी ऐसी होती हैं बरसात आने के बाद बढ़िया चलती हैं, तो ये इसका उठान कैसा बढ़िया लगा शुरू शुरुआत से आपको?
हाँ उससे पहले कुछ हल्की शुरुआत से ही अच्छा है हाँ रास्ता आपस में देखने वाले लोग देख रहे थे कि हाँ अच्छा बीज है ये।
जी।
हाँ बीच में इसमें का कोई झटका रहा नहीं कंटिन्यू ऐसे चला।
अच्छा चलो आप अगर जैसे कोई किसान भाई आपसे लेना चाहे ये गन्ना तो आप उपलब्ध करवा देंगे?
हाँ बीज उपलब्ध है, बीज ले लेंगे।
तो कौन कौन सी गन्ना वैरायटी है आपके पास?
एक तो वी सी है पाँच सौ सत्रह ये है, एक एस एन के तेरह तीन सौ चौहत्तर है, एक पैंतीस भी है।
जी। जी। अच्छा।
इसी प्लॉट में है वो वी सी है पाँच सौ सत्तर थोड़ा सा अलग और है।
हाँ हाँ।
वो टेस्ट के हिसाब से बोया था, तीन चार गोल और दो इसकी भी हैं, चौहत्तर भी।
अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा तो आप अपना मोबाइल नंबर और बता दीजिएगा।
मोबाइल नंबर है हमारा पचानवे अड़तालीस इक्यानवे इकहत्तर अट्ठावन।
जी। अच्छा एक जानकारी और दो, जैसे कि कोई किसान भाई आपसे बीज लेना आए, मैं अपनी राय दे रहा हूँ आपको, तो रेट बिल्कुल उचित रखना है नहीं?
जी जी। रेट
ऐसा ना हो कि मेरे पर फ़ोन आए ना भाई उनकी वीडियो बना के लाए थे और वो तो रेट बहुत ज़्यादा बता रहे हैं है नहीं?
रेट उल्टे सीधे नहीं होंगे, नॉर्मली रेट होंगे।
हाँ।
जो एरिया के रेट होंगे उसके मुताबिक ही होंगे।
हाँ।
ऐसे उछाल कूद ना, हर आदमी को जानकारी करके ही आएगा, पता करके ही आएगा।
हाँ
ना हम इतने होशियार ना लोग बेवकूफ़।
सही बात है। हाँ। हाँ सही बात है तो
देखो जो मैचिंग की चीज़ है वही होती है, जो बेहतर है वही होगा और मिलेगा हर कीमत पे बीज, कोई दिक्कत ना है।
जी। अच्छा जैसे आपको उन्हें ये भी जानकारी देना कि हमने क्या क्या इसमें लगाया है नहीं?
रेट बेइंतहा ना कहने के। जी बिल्कुल।
हाँ बिल्कुल ए टू जेड सारी जानकारी। तो आपने ये गन्ना बंधाई क्या बार करवाया?
ये इसकी बंधाई जी तीन बार तो पक्का हो गई, कहीं कहीं चार बारी भी हमने करा दी।
अच्छा।
जैसा अभी पानी दिया था कुछ दिन पहले तो झुकलाए से रहते मेड़े, तो हमने अपने हाथ से ये दो इधर वाले इधर वाले खोल हाथ से ही बाँध दिए थे।
हाँ। जै नहीं चार बार की तो वैसे ज़रूरत नहीं पड़ने की हो आपने तो ये खड़ा रखने के लिए कि बीज है तो हाँ लेकिन हाँ हाँ
बीज के बीज की मजबूरी थी। दूसरी वजह एक समस्या हो रहा, गन्ना गिरने के बाद अगर मान लो नॉर्मल फसल है तो बीज का गिरने के बाद उसके नुकसान बहुत है।
हाँ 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 ये तो है खैर हम्म जी जी हाँ जी हाँ हाँ।
गन्ना गिर गया, कटाई बंधाई भराई हर चीज़ में परेशानियां होती हैं। उसको दाबोगे दो दिन के लिए बाद में गिरना तो भी भराई में बहुत बड़ी समस्या।
अच्छा वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है जैसे जंगली जानवरों की इसमें कुछ?
जंगली जानवर हमारे इधर कम है थोड़ा सा, कुछ हम थोड़ी देखभाल करते हैं।
अच्छा हाँ।
देखो जंगली जानवर तो किसी भी चीज़ का नुकसान अगर आएगा तो करेगा, नुकसान तो होता पर इधर कम है नुकसान।
हाँ ये तो है खैर। अच्छा जैसे कि बहुत से किसान भाई ये कहते हैं कि गन्ना भी होना चाहिए और चारा भी तो चारे के हिसाब से भी बढ़िया गन्ना है।
हाँ चा, हाँ चारे की भरपूर मात्रा। आप देखो ये चीज़ तो खैर बेसिक है, सामने दिख रही है, करेक्टर है इसका अच्छा खासा बोलेगा।
हाँ। तो भाइयों देख लो, बहुत ही बढ़िया जानकारी किसान भाई ने दी और ए टू जेड जो जो इन्होंने लगाया वो सैरी दी और कोई भी इनसे नंबर लेना मतलब बीज लेना चाहता है तो मैं इनका नंबर डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। एक नंबर इन्होंने बता दिया है, इनके दूसरा नंबर भी मैं इनका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और इनसे सारी जानकारी लीजिएगा।
ये ये ज़मीन सही है, दोमट ज़मीन है।
जी जी
अगर हल्की ज़मीन में अगर आदमी इसे बोए किसान तो होने में कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा।
जी। हाँ
अपने आवश्यकता अनुसार थोड़ी बहुत लागत बढ़ा सकते हैं।
हाँ मतलब दवाई नहीं और लागत बढ़ेगी।
दवाई दवाई का लोग दवाई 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 को लागत मानते हैं।
हाँ हाँ सही बात है।
दवाई का मतलब है मजबूरी। अड़तीस ने इतनी मजबूरी हमारे साथ पैदा कर दी कि हम अगर चार पांच स्प्रे ना करें तो हर बीस पच्चीसवें दिन बाद टंकी लेकर खड़े हो तो, तो अड़तीस को तुम रोक सकते हो।
जी जी। हाँ सही बात है।
उसमें भी अगर रेड रोट आ गया तो उसकी तो इलाज ही नहीं, आपको पता, मुझे पता, सबको पता।
हाँ तो रेड रोड जैसे कि
रेड रोड का इसमें कोई सिम्टम, कोई गन्ना, कोई नजर नहीं आया।
जैसे किसी के खेत में रेड रोड है अड़तीस है और उसमें ये लगाएं तो आने का नहीं है नहीं?
अब इस बात का तो देखो मुश्किल है आना, खुलासा करना भी नहीं, क्योंकि ये वैरायटी जो है रो, ये रेड रोड, हाँ रोग रोधी है उसके प्रति, मध्य रोग रोधी वैरायटी है ये।
नहीं आने का। हाँ क्योंकि एंटी एंटी रेड रोड है ये। हाँ सही बात है। तो भाइयों देख लो, अगर किसी किसान भाई को चाहिए गन्ना तो इनसे संपर्क करें और जल्दी से जल्दी इनके पास थोड़ा ही बीज है, अगर इनसे चाहिए तो इनसे संपर्क करके आप बीज ले सकते हैं। और मैं इनने इनकी सारी वीडियो ये बना दी है और कोई भी जानकारी इनसे चाहिए तो और भी जानकारी इनसे ले सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।